हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 4 का इंग्लिश बुक है और ये चैप्टर है 5। इस चैप्टर का नाम है Martha. तो Martha एक्चुअली यहाँ पे एक पोएम दिया हुआ है और Martha एक सुंदर सी लड़की का नाम है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है, ये लड़की का जो पिक्चर दिया हुआ है ये है Martha. और ये बहुत सुंदर सी कहानियाँ सुनाया करती थी। इस तरह की कहानियाँ सुनाती थी कि बच्चे उसमें खो जाते थे। यहाँ पे देख रहे हैं बच्चे जो बैठे हुए हैं शांतिपूर्वक इनकी कहानियों को सुनते थे और सुनते सुनते उस कहानी में खो जाते थे। इस तरह की कहानी सुनाती थी। जिस समय ये कहानी सुनाती थी और जो बच्चे सुनते थे उन बच्चों में यहाँ पे जो पोएम लिखा हुआ है उसका पोइट भी यहीं पे है जो कि कहानियाँ सुनता था। तो इसी लड़की जो है Martha, उसी के बारे में पोएट ने ये पोएम लिखा हुआ है। तो आइए हम लोग पढ़कर देखते हैं। Once, once upon a time, over and over again, Martha would tell us her stories in the hazel glen. यहाँ पे इस कविता को वाल्टर डी ला मेयर ने अपने बचपन को याद करते हुए लिखा है। इस पोएट का नाम है वाल्टर डी ला मेयर। जब वह अपने दोस्तों के साथ मिलकर हैजल ग्लेन की घाटी के शांत और एकांत वातावरण में Martha नामक युवती के द्वारा कहानियाँ सुनते थे, उस समय को याद करते हुए वे लिखते हैं, एक समय की बात है, वह हैजल ग्लेन की घाटी में बार-बार अपनी कहानियाँ सुनाती थी। हैजल ग्लेन मतलब घाटी होता है, तो वहाँ पे वो कहानियाँ सुनाया करती थी, बच्चे वहाँ पे खेलते थे। इसके आगे दिया हुआ है, hers were those clear grey eyes you watch and the story seems told by their beautifulness tranquil as dreams. कवि आगे कहते हैं, उसकी आंखें स्वच्छ और भूरी थी। उसकी आंखें ऐसा मोहित करने वाली थी कि सुनने वाले श्रोता पूरी तरह मोहित हो जाते थे। उसकी कहानियां सबके मन में सपने की तरह बस जाते थे। इसकी अगली पंक्ति दी हुई है, she would sit with her two slim hands clasped round her bended knees while we on our elbows and stared at ease. अगली लाइन में कवि बता रहे हैं, वह अपनी पतली पतली हाथों से मुड़े हुए घुटनों को पकड़कर बैठती थी, जबकि हम लोग मुड़े हुए घुटनों पर केहुनी रखकर बैठते थे और आराम से उसे देखते रहते थे। और अंतिम चार लाइन दिया हुआ है, her voice, her narrow chin, her grave small lovely head seemed half the meaning of the words she said. अंतिम चार लाइन में कवि कह रहे हैं, उसकी मीठी आवाज़, पतली नुकीली ठुड्डी और छोटा सुंदर और गंभीर सिर इतने प्रभावशाली थे कि उसके द्वारा कही गई कहानियों का आधा अर्थ समझा देते थे। बच्चे उसकी कहानियों में मग्न हो जाते थे, खो जाते थे। और यहाँ पे दिया हुआ है पोएट का नाम दिया हुआ है वाल्टर डी ला मेयर। तो यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, इसको कम से कम एक बार दो बार इसको पढ़कर जरूर याद कर लें। यहाँ पे इसका एक्सरसाइज दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर वन, और इसमें फोर क्वेश्चन दिया हुआ है, छोटा छोटा क्वेश्चन दिया हुआ है। और टू नंबर में यहाँ ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, तो मैं यहीं पे इसका आंसर बतला देता हूँ, आगे देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। यहाँ पे लिखा हुआ Martha टोल्ड स्टोरीज, Martha कहानी कहती थी, तो यहाँ ट्रू हो जाएगा। Children did not like Martha story, बच्चे Martha के स्टोरी सुनना पसंद नहीं करते थे, तो ये फॉल्स है, तो बच्चे सुनते थे। Martha's hand were slim, Martha के हैंड जो थे वो स्लिम थे, पतले थे, तो ट्रू हो जाएगा, सही है। There was no effect of Martha's voice on children, Martha के कहानी से बच्चों को कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता था, वो नहीं सुनते थे उसको, तो ये फॉल्स है। उसके वॉइस से बच्चों को काफ़ी इफेक्ट पड़ता था, वो खो जाते थे। Martha had a big head, Martha का सिर बहुत बड़ा था, तो ये फॉल्स है, सही नहीं है। उसके बाद आगे दिया हुआ है यहाँ पे underline the correct past participle form of the given verbs. Verb अगर आप लोग पढ़े होंगे तो उसमें वर्ब का तीन रूप होता है, वैसे तो पांच रूप होता है, लेकिन तीन मुख्य रूप होता है, जिसमें से प्रेजेंट, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल इस तरह से होता है। तो कम का पास्ट पार्टिसिपल क्या हो जाएगा, ये जो टिक लगा हुआ है ये सही है, कम है। राइट का रिटेन हो जाएगा, ये भी सही है। से का सेड हो जाएगा, यहाँ भी सही है। ईट का ईटेन होगा, लेकिन यहाँ पे जो स्पेलिंग दिया हुआ है ये सही होगा, यहाँ पे मिस्टेक है, आप लोग इसको टिक लगा लेंगे। वॉच का वॉच्ड हो जाएगा, ईडी सिर्फ लगेगा, और सिट का सेट हो जाएगा, नो का नॉन, सब सही है यहाँ पे, सिर्फ इटेन का इसमें टिक लगा लेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि कुछ वर्ड्स पोएम में आए हुए हैं जो एडजेक्टिव है, जैसे कि grey, slim, narrow and lovely. तो उसी तरह से यहाँ पे जो सेंटेंस दिए हुए हैं उसमें भी कुछ एडजेक्टिव वर्ड्स यूज हुए हैं, तो उसको टिक लगाना है, बतलाना है कि कौन सा वर्ड है। तो यहाँ पे दिया हुआ है जैसे ब्रेव मैन, तो ये ब्रेव हो जाएगा, यहाँ पे सही दिया हुआ है। और आशा है जे रेड फ्रॉक, तो ये रेड हो जाएगा। इसके आगे दिया हुआ है गुड स्टूडेंट्स फॉलो डिसिप्लिन, तो यहाँ पे गुड हो जाएगा। The Golghar is very high, तो यहाँ पे हाई हो जाएगा। और Ramesh is an honest man, तो यहाँ ऑनेस्ट हो जाएगा, यहाँ पे सब सही टिक लगा हुआ है। We drink cold water in summer, cold हो गया यहाँ पे। The butterfly is beautiful, तो ब्यूटीफुल हो गया। You are an intelligent student, यहाँ पे इंटेलिजेंट हो गया। तो यहाँ पे साइड में जो लिखा हुआ है वो सही से दिख नहीं रहा है, लेकिन यहाँ टिक जो लगा हुआ है उससे आप पता कर सकते हैं और उसको लिख सकते हैं। इसके आगे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फाइव में मैच करने के लिए दिया हुआ है, तो इसको पूरा स्क्रीन पे ले लेते हैं। यहाँ पे और ब्लैक, जैसे कि ये वर्ड्स किसके साथ मिल रहा है, ब्लैक बोर्ड, तो यहाँ पे सही लगा हुआ है। फिल्म स्टार, ये भी सही है। वॉशिंग मशीन, उसके बाद जेब्रा क्रॉसिंग सही लगा हुआ है। आइस क्रीम सही है। क्लासरूम, रेलवे, रेलवे होता है। बस स्टॉप, बस स्टॉप होता है। इस तरह से यहाँ पे जो बना हुआ है ये बिल्कुल सही है, इसीलिए मैं इसका आंसर आगे नहीं दूंगा, आप यहाँ से देखकर बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया है और इसमें कुछ वर्ड्स दिया हुआ है यहाँ पे। ये है क्वेश्चन नंबर सिक्स और यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिया हुआ है पहले से और यही वर्ड चुन कर यहाँ पे भरना है जिस तरह से यहाँ पे सेंटेंस दिया हुआ है। जैसे कि the place where children go to study, बच्चे जहाँ पे पढ़ाई करने के लिए जाते हैं वो कौन सा जगह होता है, तो वो जगह होता है स्कूल, यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे इस तरह का राइटिंग में लिखा हुआ है कि आप इसको देखकर पता नहीं चलेगा कि क्या लिखा हुआ है, इसीलिए मैं इसका आंसर आगे दे दूंगा। आइए और देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है लास्ट क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर बना के देता हूँ। यह है चैप्टर फाइव का question answer. Answer this questions. Where did Martha tell her stories? Martha told her stories in the hazel glen. What was the colour of Martha's eyes? The colour of Martha's eyes were clear grey. How did children sit to listen stories? The children set their elbows on knees. Describe Martha's head. Her head was grave, small and lovely. यह है क्वेश्चन नंबर सिक्स और इसके अलावा जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी के आंसर वीडियो में ही बतला दिया गया है और क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर यहाँ पे डायरेक्ट दे दिया गया है। आप इसको देखकर अपने बुक में लिख सकते हैं, कॉपी में लिख सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।